सो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि बहुत ही ज़्यादा लोग फेस करते हैं, जितना कि मैंने अपने करियर में देखा। तो होता क्या है, जब मैं इंस्टीट्यूट में था, जब मैं पढ़ाता था Digital marketing, तो डेमो क्लासेस भी मैं ही लेता था। एंड वहाँ पे बहुत सारे बच्चे पूछते थे कि हमें किस कॉन्फ़िगरेशन का लैपटॉप कंप्यूटर लेना चाहिए, और कई सारे लोग तो ऐसे होते थे जो कि कंप्यूटर अफोर्ड ही नहीं कर सकते थे। तो मैंने बहुत ही ज़्यादा रिसर्च करने के बाद कुछ ऐसी कॉन्फ़िगरेशन निकाली जो कि Digital marketing के लिए सबसे बेस्ट है। इनिशियल स्टेज में शायद ही आपको इससे कम प्राइस में इससे अच्छी कॉन्फ़िगरेशन शायद ही मिल पाएगी। तो आज आपके सामने मैं वही कॉन्फ़िगरेशन बताने वाला हूँ। तो जो भी आपके क्वेश्चन है कि कौन सा कंप्यूटर लूँ, कौन सा मुझे लैपटॉप लेना चाहिए, कितने पैसे लगेंगे, या कम से कम कीमत में मैं ऐसा कंप्यूटर कैसे बना सकता हूँ जिसमें मैं आराम से Digital marketing कर सकूँ, तो आज इन सभी क्वेश्चंस के जवाब आपको इस सिंगल वीडियो में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैं सब कुछ क्लियर कर देना चाहता हूँ। और मैं आपको एक और चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगा कि जो भी कंप्यूटर कॉम्पोनेंट्स मैं आपको कह रहा हूँ, अगर आप उसे ऑफलाइन मार्केट से लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सस्ते पड़ेंगे। अगर आप इसे ऑफलाइन मार्केट से लेते हैं तो आपको आराम से ये 15,000 के आसपास मिल जाएंगे सब कुछ। इसमें आपका जो मॉनिटर है वो भी इंक्लूड होगा, इसमें आपका keyboard Mouse तक इंक्लूड होगा। तो ये कोई ऐसा पीसी बिल्ड नहीं है जिसमें आपको सिर्फ एक सीपीयू सा बना के दिखा देते हैं, that's it. नहीं, इसमें आपको सब कुछ मिलेगा। मतलब 15-16 हज़ार में टोटल एक फुल फ्लेज पीसी जिसको आप यूज़ करके Digital marketing करना स्टार्ट कर सकते हो। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कि वो कॉन्फ़िगरेशन कौन सी है। तो सबसे पहले मुझे जाना पड़ेगा अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे ताकि मैं आपको बता सकूँ कि ये चीज़ें कैसी होती हैं, कहाँ से मिलती हैं। और इन सब के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये एक Affiliate लिंक होंगे, अगर आप यहाँ से खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ऑफलाइन मार्केट में जाएँ। और अगर आप दिल्ली जैसी प्लेस में रहते हैं तब तो आपको और ज़्यादा सस्ते में मिल जाएगा। तो शायद आपको ये पीसी बिल 10,000 का भी ना मिले, सब कुछ डाल के कह रहा हूँ मैं। सो चलिए मैं अभी आपको लेके चलता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो चलो देखते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए अपने कंप्यूटर को बिल्ड करने के लिए। तो सबसे पहली चीज़ जो हमें अपने कंप्यूटर में चाहिए वो है हमारा कैबिनेट। तो जो हमारा पीसी का कैबिनेट होता है, ठीक है, तो आप Zebronics का कैबिनेट ले सकते हो, ये बहुत सस्ते में मिल जाते हैं गाइस। आप इसे ऑफलाइन मार्केट में लोगे तो ये कैबिनेट आपको शायद 700, 800 या 900 का भी पड़ सकता है। इसी के साथ आप क्या करना, आप कॉम्बो वाला ले लेना, मतलब ऐसे सीपीयू भी आते हैं, मतलब ऐसे कैबिनेट्स भी आते हैं जहाँ पर आपको सीपीयू मतलब ये भी मिल जाता है एंड साथ में आपको पीएसयू भी मिल जाता है। अगर आप इन दोनों को इकट्ठे लोगे, मतलब एक 450 वाट का पीएसयू काफ़ी होगा जिस कॉन्फ़िगरेशन के लिए मैंने लैपटॉप बनाना है, तो ये आपको आराम से 630 रुपये के आसपास पड़ जाएगा, 600 रुपये में मिल जाता है। वैसे थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आराम से मिल जाएगा, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आप किसी भी दुकान पर चले जाइए और उसको कहिए कि मेरे को Zebronics का एक कैबिनेट चाहिए और उसके साथ मेरे को पीएसयू भी चाहिए 450 वोट का। तो ये टोटल आपको कुछ 1200 के करीब पड़ जाएगा। टोटल दोनों को मिला के 1200 के करीब आपको ये दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो अगली चीज़ जो हमारे पास आती है वो है हमारा प्रोसेसर। बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट यही पार्ट है। तो प्रोसेसर के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लें इंटेल का i3 second generation processor, जो कि अपने प्राइस में सबसे बेस्ट प्रोसेसर है। और ये भी आपको मतलब सिंगल सिंगल करके नहीं खरीदना, इसी के साथ आपको खरीदना है H61 motherboard, ठीक है। तो H61 consistent का आप ले सकते हैं, बड़े अच्छे बोर्ड आते हैं इसके, तो आप इसको ले सकते हैं। एंड कंसिस्टेंट का जो मदरबोर्ड है H61, यही वाला लेना है आपने। एंड ये आपको मतलब ऐसे तो आप सिंगल लोगे तो 3035 रुपये के आसपास पड़ेगा। एंड इसी के साथ आपको लेना है एक CPU fan, ताकि आप अपने CPU में फ़ैन लगा सकें, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके CPU को ठंडा रखने के लिए। तो ये तीनों चीज़ें, Intel core i3, consistent H61 DDR3 motherboard and Intel CPU fan, तो ये तीनों मिला के आपको टोटल पड़ेगा 5000 रुपये का। सिंगल सिंगल लोगे तो बहुत महंगा पड़ेगा, लेकिन अगर आप दुकान वाले को कहोगे ये तीनों चीज़ें मुझे चाहिए तो आपको बहुत सस्ते मिलेगा और ये कॉन्फ़िगरेशन आपको बहुत सस्ते में पड़ जाएगी। कोशिश करो कि जितना भी सामान मैं कह रहा हूँ एक ही दुकान से लो, तो आप इस पर और नेगोशिएट करके और सस्ता कर सकते हो, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे क्या करोगे, अब हमारे पास अगली चीज़ आती है हमारी हार्ड डिस्क। तो हार्ड डिस्क हमें चलेगी 500 GB की हार्ड डिस्क आप ले सकते हो कंसिस्टेंट की WD green की, जो कि आपको 1200-1300 रुपये के आसपास मिल जाएगी, 1500 के आसपास मिल जाएगी वैसे तो, ठीक है। 1500 अभी रेट थोड़े बढ़ चुके हैं हार्ड डिस्क के, तो 1500 के करीब आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद आपको चाहिए रैम। तो रैम के लिए आप यूज़ करो कंसिस्टेंट की ही आपको एक रैम मिल जाएगी जो कि 2 GB की आती है। तो जो 2 GB DDR3 RAM आप यूज़ कर सकते हो, 1600 मेगाहर्ट्ज़ की होती है ये। एंड ये आपको 2 लेनी है जो कि आपको 1300 रुपये के आसपास पड़ जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा 1400 में मिल जाएंगी, लेकिन बहुत सस्ती होती है रैम, आपको आराम से मिल जाएंगी। और इस पर 3 साल की वारंटी भी है, तो आप आराम से इसको रिप्लेस भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, जो कि आप मिस मत करना, क्योंकि अगर आपने ये चीज़ मिस कर दी तो कोई फ़ायदा नहीं ऐसा पीसी बिल्ड करने का, ये किसी काम का कंप्यूटर नहीं होगा। और ये है हमारी SSD। अगर आप एक SSD लगा लेते हो अपने कंप्यूटर में, आप हार्ड डिस्क को रहने दो चाहे तो SSD ज़रूर लगाओ, और जो भी आपको विंडोज़ वगैरह इंस्टॉल करनी है SSD के अंदर ही करनी है, क्योंकि ये आपके PC को बहुत ही ज़्यादा फास्ट बना देगा। एक बार आपने SSD use कर ली, दोबारा आप कभी हार्ड डिस्क यूज़ करने की सोचोगे भी नहीं। तो हमेशा SSD use करो, चाहे आप कोई भी कंप्यूटर या लैपटॉप ले रहे हो, तो SSD उसमें होनी चाहिए। तो आप 120 GB की हार्ड डिस्क सॉरी SSD ले सकते हो, जो कि आपको 1900, 2000 या फिर 2100 के आसपास पड़ सकती है, ठीक है, आपको मिल जाएगी। कंपनी वैसे आप WD की लोगे तो बहुत सस्ती मिल जाएगी, अभी फिलहाल मैंने देखा है उसका प्राइस ऑनलाइन बहुत महंगा चल रहा है, लेकिन अगर आप कोशिश कर सको तो सस्ते में ले सकते हो दुकानों से, जो आपके लोकल स्टोर्स होते हैं वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। अब इसके बाद अगली चीज़ हमारे पास आती है, अब हमारा सारा कंप्यूटर ऑलमोस्ट बिल्ड हो चुका है। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए अपने LED monitor. तो LED monitor आपको 15 इंच का कोई भी चलेगा, किसी भी मतलब कोई भी ले लो, ज़रूरी नहीं है, फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं आपको बताता हूँ जो LED monitors होते हैं, आपको सबसे सस्ता जो है वो 2700 या 2500 के आसपास पड़ जाएगा बड़े आराम से, 1500। और ये किसी भी कंपनी का हो सकता है। मुझे Zebronics का मिल गया था और ये मुझे पड़ा था कोई 2700 रुपये के आसपास। लेकिन अगर आप किसी अच्छी सिटी में रहते हो आपको आराम से 2000-2500 में मिल सकता है, इसको आप लगा सकते हो। लेकिन अगर आप नहीं भी, मैं अमृतसर में रहता हूँ, यहाँ पे भी अगर आप लेके आके लोगे तो 2700 रुपये के आसपास आपको अच्छे खासे मॉनिटर मिल जाते हैं 15 इंच के। स्टार्टिंग के लिए यही अच्छा है, बाद में जब आपके पास थोड़े बहुत पैसे आ जाएंगे तो आप बढ़िया मॉनिटर ले सकते हो। फिलहाल काम चलाऊ मॉनिटर है, लेकिन अच्छा मॉनिटर है, तो 15 इंच का मॉनिटर आपके लिए काफ़ी होगा।
ठीक है। Then उसके बाद अगली चीज़ हमारे पास है हमारा कीबोर्ड एंड माउस। तो कीबोर्ड एंड माउस आप कोई भी लगा लो, उस पर फर्क नहीं पड़ता। आप चाहो तो यहाँ पे सर्च कर सकते हो अमेज़न पे keyboard Mouse Combo, तो आपको यहाँ पे keyboard Mouse Combo मिल जाएंगे बहुत सारे, जिसको आप खरीद सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सस्ते हैं, 350, बाजार में जाओगे शायद 250 रुपये के आसपास में आपको मिल जाए और आपका पूरा सेट कंप्लीट है। अब अगली चीज़ आती है इसको इन सबको असेंबल करना। इसीलिए मैं आपको बार बार रिकमेंड कर रहा हूँ, अगर आप बहुत ज़्यादा टेकी नहीं हो, आपको नहीं पता कि कंप्यूटर वगैरह कैसे बनाते हैं, या फिर आप हिचकिचाते हैं, वैसे बहुत आसान है, इंटरनेट पे जो भी वीडियो आप सर्च करोगे पहले आपको मिल जाएगी how to build a PC, बहुत आसान होता है। अगर आपको फिर भी नहीं करना तो जहाँ से आपने ये सारे कंपोनेंट्स परचेज किए हैं उसी को कह दो बिल्ड कर दो, वो 300 रुपये 400 रुपये एक्स्ट्रा चार्जेस लेगा, साथ में विंडोज़ भी इंस्टॉल करके देगा एंड आपका पूरा पीसी रेडी हो जाएगा। तो यही मेरी ओर से रिकमेंडेशन है दोस्तों, जो आपको सबसे बेस्ट पीसी बिल्ड पड़ेगा। तो एक बार हम इसका हिसाब लगा के देख लेते हैं कि आपको कितने में पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले हमने Zebronics का ATX cabinet with PSU 450 watt, तो ये आपको टोटल पड़ेगा कुछ 1200 रुपये के आसपास। उसके बाद आपको यहाँ पे यूज़ करना है Intel Core i3 2nd generation and इसी के साथ आपको CPU fan and motherboard भी ले लेना है। ये सारी किट आपको पड़ेगी टोटल 5000 रुपीज़ में। एंड इसके बाद आपको लेना है एक hard disk, then RAM. Hard disk जो है वो आपको 1500 रुपये के आसपास पड़ जाएगी, तो 1500 रुपये के आसपास आपको पड़ जाएगी हार्ड डिस्क। एंड then अगर आप लेते हो रैम तो रैम आपको पड़ेगी कुछ 1400 रुपये के आसपास, तो 1400 रुपये के आसपास आपको रैम पड़ गई। एंड उसके बाद अब चाहिए आपको SSD, जो कि आपको शायद 2000 के आसपास मिलेगी। एंड उसके बाद आपको चाहिए एक मॉनिटर, जो कि मैं ऑन एन एवरेज लगा रहा हूँ कि 3000 के आसपास पड़ गया। एंड अभी हम लगाते हैं एक और चीज़ जो कि आपका keyboard Mouse, जो कि आपको आराम से 250 रुपये के आसपास मिल जाएगा। तो गाइस ये टोटल हमारा जो पीसी बिल्ड होगा सारा कुछ मिला के 15,550। अगर आप ऑनलाइन लेते हो तो बहुत महंगा पड़ेगा, लेकिन मैं इसीलिए आपको बार बार कह रहा हूँ कि अगर हो सके थोड़ा चल फिर के जाओ, लोकल स्टोर्स में जाके देखो, आपको बहुत सस्ते में ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और एक 16,000 के अंदर, 15 से 16,000 के अंदर आप आराम से पीसी बिल्ड कर सकते हो। और इसमें से भी अगर आप पैसे निकाल दो, 1000 रुपया फिर बचा सकते हो। अगर आप HDD नहीं लगाना चाहते, हार्ड डिस्क नहीं लगाना चाहते, रहने दो, SSD से भी काम चलेगा। स्टोरेज थोड़ी कम है लेकिन आपका काम हो जाएगा, बहुत ही स्मूथ चलेगा पीसी आपका। और ये कॉन्फ़िगरेशन जो मैं सबसे अफोर्डेबल दामों में आपको सबसे बेस्ट जो कॉन्फ़िगरेशन बता सकता था, ये मैंने वो बताई है, इंक्लूडिंग एवरीथिंग। तो आपको किसी और एक्स्ट्रा चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो गाइस यही था वो सारा पीसी बिल्ड जो कि आप 15 से 16,000 के अंदर बना सकते हो। अगर आप इसमें से हार्ड डिस्क ड्राइव भी कम कर दो तो आपको ये 15,000 के अंदर अंदर पड़ जाएगा। और हार्ड डिस्क के बिना भी काम चलेगा, ज़रूरी नहीं है हार्ड डिस्क। रिकमेंड करता हूँ थोड़े बहुत पैसे हैं तो हार्ड डिस्क में इन्वेस्ट करो, स्टोरेज के लिए सही रहती है, ठीक है, लेकिन SSD से भी काम चल पड़ेगा।
एंड ये आपको टोटल 15,000 से भी नीचे पड़ सकता है अगर आप किसी लोकल स्टोर में रहते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर कोई ऐसा दोस्त है आपका जो कि अफोर्ड नहीं कर सकता है पीसी वगैरह, तो आप उसको शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि उसे हेल्प हो जाए। ये कॉन्फ़िगरेशन सबसे बेस्ट है जो कि मैं अपने स्टूडेंट्स को भी रिकमेंड करता हूँ जिनके पास पैसे बहुत कम होते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए इस यूट्यूब चैनल को and press the bell icon, बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको आगे आने वाली यूजफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। तो आपको जो भी चीज़ खरीदनी है अगर ऑनलाइन बनाना चाहते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay connected and I will see you in the next video. Bye.